Hello friends, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस video में हम बात करने जा रहे हैं कि भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार से चुना जाता है, किस प्रकार से rashtrapati ka chunav होता है, किस प्रकार से इसका निर्वाचन होता है। तो Friends, video को पूरा देखें ताकि पूरा टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइए Friends, अब हम बात करते हैं कि आखिर भारत में किस प्रकार से राष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है, यानी कि भारत में rashtrapati ka chunav किस प्रकार से किया जाता है। तो Friends, video को ध्यान से सुनिए क्योंकि ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और कई बार लोग इसको समझ नहीं पाते हैं। तो Friends, राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचन मंडल के द्वारा किया जाता है और इस निर्वाचन मंडल में जनता के चुने हुए प्रतिनिधि भाग लेते हैं। कहने का मतलब यह है कि rashtrapati ka chunav जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं किया जाता। rashtrapati ka chunav एक ऐसे निर्वाचन मंडल के द्वारा किया जाता है जिसमें संसद के निर्वाचित सदस्य, यानी कि संसद के लोकसभा और राज्यसभा दोनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी, इन दोनों केंद्र शासित प्रदेशों के निर्वाचित सदस्य, मतलब इन तीनों के ही निर्वाचित सदस्य इस निर्वाचन मंडल के सदस्य होते हैं और ये निर्वाचन मंडल ही rashtrapati ka chunav करता है। Friends, यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि ऐसे सदस्य जो कि मनोनीत होते हैं, जो निर्वाचन के थ्रू नहीं आते हैं, जैसे कि राज्यसभा के बारह सदस्य जो कि कला, विज्ञान और समाज सेवा के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा चुने जाते हैं, तो वो मनोनीत सदस्य होते हैं। उसी तरह पहले लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन चुने जाते थे, परंतु आज नहीं चुने जाते, वो भी मनोनीत सदस्य होते थे। इसके अतिरिक्त राज्य विधानसभा और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी की विधानसभाओं में भी कुछ मनोनीत सदस्य होते हैं जिन्हें राष्ट्रपति मनोनीत करता है और नियुक्त करता है, तो वो सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी की ही बात की गई है, परंतु अगर हम आज के टाइम पर देखें तो जम्मू कश्मीर भी एक केंद्र शासित प्रदेश है और उसकी अपनी एक विधानसभा भी है, परंतु अनुच्छेद चौवन में सिर्फ दो ही केंद्र शासित प्रदेशों का उल्लेख किया गया है। तो इसके तहत तो हमें यही लगता है कि जम्मू कश्मीर के विधानसभा के सदस्य अभी चुनाव में हिस्सा नहीं ले सकते राष्ट्रपति के। हाँ, ये हो सकता है कि इसमें बाद में जम्मू कश्मीर को भी शामिल किया जाए। इसके अलावा राज्य की विधान परिषद का कोई भी सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं लेता है। तो Friends, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि rashtrapati ka chunav किस आधार पर होता है। Friends, rashtrapati ka chunav आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर होता है और इस आनुपातिक प्रतिनिधित्व में एक प्रणाली है जो कि है एकल संक्रमणीय मत प्रणाली। इसके माध्यम से rashtrapati ka chunav किया जाता है और rashtrapati ka chunav गुप्त मतदान के आधार पर होता है।
Friends, अब हम इसकी प्रक्रिया की बात करते हैं। Friends, rashtrapati के चुनाव में एक विधायक और एक सांसद के मत का मूल्य निकाला जाता है। राष्ट्रपति के चुनाव में एक एमएलए के वोट की वैल्यू निकाली जाती है और एक एमपी जो कि संसद का सदस्य होता है उसके वोट की वैल्यू को निकाला जाता है। और इसके बाद क्या होता है, जब इनकी वैल्यूज़ निकल जाती हैं तो उसके बाद जो राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार होता है उसके लिए एक निश्चित कोटा या निश्चित मत तैयार किया जाता है। उससे पहले हम समझ लेते हैं कि एक विधायक के मत का मूल्य निकाला किस प्रकार से जाता है। तो Friends, एक विधायक के मत का मूल्य निकालने के लिए राज्य की कुल जनसंख्या को राज्य विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्य से भाग देना होता है। इसके बाद इसे एक बटे हज़ार से मल्टीप्लाई करना होता है। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए एक छोटी सी संख्या ले लेते हैं हम कि एक राज्य की जनसंख्या दस लाख है और प्रत्येक लाख पर, प्रत्येक एक लाख पर एक व्यक्ति चुना जाता है, यानी कि राज्य की विधानसभा में मान लीजिए कि दस सदस्य निर्वाचित होते हैं। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को भाग दे देंगे और इससे एक बटे हज़ार को गुणा कर देंगे, तो इससे एक जो संख्या निकलेगी वो निकलेगी एक विधायक के मत का मूल्य। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जो राज्य की कुल जनसंख्या हम यहाँ पर रखते हैं वो 1971 में जो जनगणना हुई थी उस जनसंख्या के आधार पर यहाँ पर रखा जाता है। तो अभी हमने एक एग्जाम्पल से देख लिया, जो कि हमने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया था कि एक विधायक के मत का मूल्य मान लीजिए 100 आ गया। तो अलग-अलग राज्यों के राज्यों की जो जनसंख्या है वो अलग-अलग है। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए उत्तर प्रदेश के विधायक का मत का मूल्य जो होता है वो ज़्यादा होता है। तो इसी तरह एक राज्य के विधायक का मत का मूल्य दूसरे राज्य के विधायक के मत के मूल्य से अलग होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि एक सांसद के मत का मूल्य किस प्रकार निकाला जाता है। एक सांसद के मत का मूल्य कुछ इस प्रकार निकाला जाता है। सभी राज्यों के कुल विधायकों के मतों का कुल मूल्य, इसको भाग दे दिया जाता है संसद के निर्वाचित सदस्यों की कुल सदस्य संख्या के से। मतलब देखो, सभी राज्य यानी कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, सभी राज्य जितने भी भारत के राज्य हैं उन सभी राज्यों के विधायकों के मतों को, मतों के मूल्यों को जोड़ दिया जाता है और इसको यहाँ पर रखा जाता है और इससे भाग दिया जाता है संसद के निर्वाचित सदस्यों की कुल सदस्य संख्या से। उदाहरण के लिए 2017 के राष्ट्रपति चुनाव में एक सांसद के मत का मूल्य कुछ इस प्रकार निकाला गया था। ऊपर रखा गया था कि सभी राज्यों के कुल विधायकों के कुल मतों का मूल्य जो उस समय था पाँच लाख उनचास हजार चार सौ पचानवे। इसमें सभी विधायकों के मूल्यों को ऐड कर दिया गया था, चाहे वो बिहार का विधायक हो चाहे वो उत्तर प्रदेश का हो, और इसे डिवाइड किया गया था सात सौ छिहत्तर से। सात सौ छिहत्तर से इसलिए डिवाइड किया गया क्योंकि उस समय संसद के निर्वाचित जो सदस्य थे उनकी संख्या थी सात सौ छिहत्तर। निर्वाचित सदस्य सिर्फ, यहाँ पर मनोनीत को नहीं जोड़ा गया था, राज्यसभा और लोकसभा को ऐड करके यहाँ पर रखा गया है। तो एक सांसद के मत का जो मूल्य निकला है वो निकला था 2017 में 708। तो फ्रेंड्स, एक एमएलए और एक एमपी के मतों के मूल्य को निकालने के बाद जो राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार होता है, जो खड़े होते हैं राष्ट्रपति पद के लिए, उनके लिए एक निश्चित मत तैयार किया जाता है। निश्चित मत का मतलब होता है एक निश्चित कोटा। कोटा का अर्थ यहाँ पर आरक्षण नहीं है। इससे क्या होता है, ये तय कर दिया जाता है कि जिस व्यक्ति को, जिस उम्मीदवार को ये निश्चित मत प्राप्त होगा उसे ही राष्ट्रपति बनाया जाएगा। जो निश्चित मत बनाया जाता है, निश्चित मत निकाला जाता है, उसका फॉर्मूला है कुल वैध मत, यानी कि कुल वैध मत कितने, कुल वैध मतों की वैल्यू कितनी है, इसे डिवाइड कर दिया जाता है दो से और प्लस कर दिया जाता है इसमें एक। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि मान लीजिए कुल वैध मत हैं सौ, तो इसको दो से डिवाइड कर देंगे और इसमें प्लस कर दें पर, और इसमें प्लस करेंगे एक, तो संख्या आएगी इक्यावन। मतलब अगर कुल वैध मत सौ हैं तो किसी भी उम्मीदवार को अगर इक्यावन मत मिल जाते हैं तो वो राष्ट्रपति घोषित कर दिया जाएगा। फ्रेंड्स, अब हम राष्ट्रपति चुनाव की पूरी प्रक्रिया को देख लेते हैं कि किस प्रकार से वोटिंग होती है और किस प्रकार से उसकी काउंटिंग की जाती है। तो निर्वाचन मंडल के प्रत्येक सदस्य को एक मतपत्र दिया जाता है, यानी कि सभी एमएलए और एमपीज़ को एक मतपत्र दिया जाता है जो कुछ इस प्रकार दिखता है। जैसे कि इसमें सभी का नाम लिखा होता है कि कौन-कौन से उम्मीदवार हैं और उनके सामने सभी को वोट देना शामिल होता है। कहने का मतलब ये है कि जो वोटर है, जो मतदाता है, जैसे एमएलए और एमपीज़, वो किसी एक उम्मीदवार को वोट नहीं देंगे, उन्हें सभी को वोट देना पड़ेगा। और ये वोटिंग वरीयता के अनुसार होगी। जैसे कि मान लीजिए अगर कोई वोट डाल रहा है तो उसने सी को एक नंबर पर रखा है, मतलब वो चाहता है कि सी राष्ट्रपति बने, और फिर वो चाहता है कि अगर सी भी राष्ट्रपति ना बन पाए तो मैं चाहूँगा कि बी राष्ट्रपति बने, इसलिए उसने बी को दूसरा स्थान दिया है, दूसरी वरीयता दी है। और फिर उसने सोचा कि अगर बी भी राष्ट्रपति ना बन पाए तो मैं ए को वरीयता दूंगा, और इसलिए उसने तीसरा नंबर ए को दिया है। फिर उसने सोचा कि अगर ए भी राष्ट्रपति नहीं बन पाएगा तो फिर मैं डी को रखूँगा, क्योंकि इसके बाद उसके पास कोई ऑप्शन भी नहीं है। तो इस प्रकार से वरीयता रखी जाती है। तो प्रत्येक मतदाता जो एमएलए और एमपीज होते हैं वो इसी प्रकार वोट देते हैं और पहले राउंड की काउंटिंग होती है। पहले राउंड की काउंटिंग में ये देखा जाता है कि पहले स्थान पर किस उम्मीदवार को कितने कितने वोट मिले हैं, सिर्फ पहली वरीयता देखी जाएगी। जैसे कि मान लीजिए कि एक उम्मीदवार को पहली वरीयता पर पहली वरीयता पर 20 वोट मिले हैं, मतलब कि बीस लोगों ने इसे पहले स्थान पर रखा है और बी को पैंतालीस वोट मिले हैं पहले स्थान पर, सी को अट्ठारह वोट मिले हैं पहले स्थान पर और डी को सत्रह वोट मिले हैं पहले स्थान पर। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा वोट जो मिले हैं वो मिले हैं बी को पैंतालीस वोट। परंतु हमने पहले ही एक निश्चित मत तैयार कर लिया था, एक कोटा तैयार किया था जो था इक्यावन। तो जिस व्यक्ति को, जिस उम्मीदवार को इक्यावन वोट मिलेंगे राष्ट्रपति तो वही बनेगा। तो इस कारण से, क्योंकि यहाँ पर किसी को स्पष्ट मत नहीं मिला है, इसके लिए राउंड टू की काउंटिंग होगी। अगर यहाँ पर इसको इक्यावन मिल जाता तो काउंटिंग यहीं रुक जाती और ये राष्ट्रपति बन जाता। परंतु राउंड टू की काउंटिंग में क्या होगा, क्योंकि जो डी है वो एक तरह से उसे सबसे कम वोट मिले हैं पहले स्थान पर, पहली वरीयता पर, इसलिए इसको हटा दिया जाएगा और इसकी दूसरी वरीयता को देखा जाएगा। मतलब मान लीजिए कि ये एक मतपत्र है, एक व्यक्ति का ये मतपत्र है, उसने मान लीजिए डी को अगर पहला स्थान दिया है तो उसने ए को तो दूसरा स्थान दिया होगा, या बी को दूसरा स्थान दिया होगा, या सी को दूसरा स्थान दिया होगा। तो जो भी उम्मीदवार हार जाता है तो उसकी दूसरी वरीयता को देखा जाता है कि मान लीजिए कि इसको जिस जिस व्यक्ति ने पहले स्थान पर रखा तो उस व्यक्ति ने ए, बी या सी में से इन तीनों में से किसी को दूसरी वरीयता पर भी तो रखा होगा, तो उस दूसरी वरीयता को देखा जाएगा। तो डी की दूसरी वरीयता को देखा जाएगा। तो मान लीजिए कि डी की दूसरी वरीयता में ए को दो वोट प्राप्त हैं और बी को दस वोट प्राप्त हैं और सी को पाँच वोट। मतलब जब डी को सत्रह वोटों में पहले स्थान पर रखा गया था तो ए को दो बार दूसरे स्थान पर रखा गया था, बी को दस बार दूसरे स्थान पर रखा गया था और सी को पाँच बार दूसरे स्थान पर रखा गया था। तो ये जो डी की दूसरी वरीयता है इसको ए बी सी की पहली वरीयता में जोड़ दिया जाएगा। जैसे कि पहली वरीयता में ए को बीस वोट प्राप्त थे तो इसमें दो और जोड़ दिए जाएंगे, और बी को पैंतालीस प्राप्त थे तो इसमें दस जोड़ दिए जाएंगे, और सी को अट्ठारह मिले हुए थे पहले पहली वरीयता में तो इसमें पाँच और जोड़ दिए जाएंगे। तो यहाँ पर जब हम टोटल करते हैं तब हम देखते हैं कि बी को पचपन वोट मिले हैं और निश्चित मत था इक्यावन का। तो यहाँ पर जो बी है वो जीत गया है और इसी को राष्ट्रपति बना दिया जाएगा। यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली ये है कि अगर ये संख्या पचपन नहीं हो पाती, यानी कि किसी को भी एक स्पष्ट मत नहीं मिल पाता, तो राउंड थ्री चा, चालू हो जाता, तीसरे राउंड की काउंटिंग होती। और ये प्रक्रिया तब तक चलती है जब तक किसी एक उम्मीदवार को एक निश्चित मत प्राप्त ना हो जाए। तो अभी तक rashtrapati ka chunav किस प्रकार से होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। असली में ये जो संख्या होती है ये बहुत बड़ी होती है। मैंने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर छोटी संख्याओं को रखा था, हकीकत में ये बहुत ही बड़ी होती हैं क्योंकि वैल्यूज़ यहाँ पे रखी जाती है जो कि बहुत बड़ी होती है। अभी तक के इतिहास में भारत में जो पहले राष्ट्रपति हुए हैं जिन्हें सबसे ज़्यादा वोटों से जीत हासिल की थी जिन्होंने, वो हैं राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद एक ऐसे राष्ट्रपति हैं जिन्हें 99% से भी ज़्यादा वोट मिले थे। तो फ्रेंड्स, फिलहाल इस video में इतना ही, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।